आपके एग्जाम में जब भी टाइम डिपेंडेंट की बात करेगा, जब भी टाइम डिपेंडेंट की बात करेगा तो ध्यान रखिए वो फेलियर आपका होता है क्रीप फेलियर। और जब भी आपके एग्जाम में साइक्लिक स्ट्रेस की बात करेगा, ये, ये फादर हमारे पेरेंट हैं और हमारे और उनके दो बच्चे हैं, एक हम और हमारा भाई, तो ये हो गया F plus P equal to C plus two. ऐसे मुझको भी याद है और ऐसे आपको भी याद रहेगा। अब एग्जाम में जे में क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि आपका P iron carbon equilibrium diagram की हेल्प से, तो देखिए ये रहा आपका आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम। ये जो आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी एक्स एक्सिस, यहाँ पे क्या दिखाता है, कंपोजिशन वेट परसेंटेज, बस सी वाला सही हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। ठीक है, अब मैं आपको कुछ मटेरियल की प्रॉपर्टीज भी एक्सप्लेन कर देता हूँ, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। क्या पहला स्ट्रेंथ पूछता है। Hello everyone, welcome to my YouTube channel MechEngg Talks. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 2016 का फ़र्स्ट शिफ्ट का set number two. Set number one मैंने ऑलरेडी सुबह अपलोड कर दिया था, उसमें मैंने क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन टेन सॉल्व करवाया था। ये आपका हुआ क्वेश्चन इलेवन से क्वेश्चन ट्वेंटी। सेट नंबर वन में बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, मैंने हर क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे एक्सप्लेन किया था। आपका एंटी ब्रेकिंग सिस्टम क्या होता है और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे। तो प्लीज़ अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो फ्रेंड्स आप बहुत कुछ मिस करने वाले हैं, इसीलिए आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, आप वीडियो की स्पीड वन पॉइंट फाइव कर दिए और एक भी एक बार में वीडियो को बैठिए और पूरा देख डालिए, ठीक है, आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए आगे बढ़ने से पहले आपको ये बता दूं, ये आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो के पीडीएफ चाहिए इसके, तो आपको फ्रेंड्स मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। उस मेंबरशिप का लेवल नंबर टू आप ले लीजिएगा। लेवल टू आप लेके ज्वाइन हो जाइए उसमें। एक बार आप ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको मैं इस वीडियो का पीडीएफ शेयर कर दूंगा, ठीक है। आपसे जीमेल आईडी लेके आपके जीमेल पे मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, time dependent permanent deformation is called. सबको याद होगा, सबको याद होगा कि टाइम डिपेंड, टाइम डिपेंडेंट कोई अगर परमानेंट डिफॉर्मेशन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं क्रीप। ये सबको याद होगा, ठीक है, कि अगर कोई हमारा डिफॉर्मेशन हो रहा है वो अगर टाइम पे डिपेंडेंट हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं क्रीप। अब मैं यहाँ पे आपको क्रीप का एक भाई होता है फेटिक, क्रीप का एक छोटा भाई होता है फेटिक, तो मैं यहाँ पे आपको क्रीप और फेटिक दोनों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। चलिए समझते हैं क्रीप क्या होता है, फेटिक क्या होता है। देखो फेटिक क्या होता है, फेटिक एक ऐसा टाइप ऑफ फेलियर होता है जो कब ऑब्जर्व होता है, वो कब ऑब्जर्व होता है, जब हमारे किसी बॉडी में साइक्लिक स्ट्रेस लगता है, तो उस समय जो फेलियर होता है बॉडी का उसको हम बोलते हैं ये हमारा फेटिक की वजह से हुआ है, ठीक है। बट अगर हमारा कोई फेलियर ऐसा होता है जो टाइम डिपेंडेंट हो, मतलब धीमे धीमे टाइम पे डिपेंड करता हो और उसमें धीमे धीमे प्लास्टिक डिफॉर्मेशन का राइज हो जाए और वो शियर एक्शन की वजह से फेल हो जाता है मटेरियल, तो उसको हम बोलते हैं कि ये मटेरियल हमारा क्रीप की वजह से फेल हो गया, ठीक है। तो आपको दो पॉइंट याद रखना है आपके एग्जाम में, जब भी टाइम डिपेंडेंट की बात करेगा, जब भी टाइम डिपेंडेंट की बात करेगा तो ध्यान रखिए वो फेलियर आपका होता है क्रीप फेलियर। और जब भी आपके एग्जाम में साइक्लिक स्ट्रेस की बात करेगा, ये, ये आप दो वर्ड याद रखिएगा, जब भी साइक्लिक स्ट्रेस की बात करेगा तो उस समय जो फेलियर होता है वो आपका होता है फेटिग के कारण, ठीक है। I hope आपको ये आप समझ में आ गया होगा और हमेशा इसको आप याद रखेंगे। अगर हम बात करें फ्रेंड्स लास्ट ईयर कुछ क्वेश्चंस की, तो पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे आ गया, देखिए क्या बोलता है, which of the following is failure of material due to cyclic stress. मैंने बताया ना अभी आपको, जहां आपको साइक्लिक स्ट्रेस वर्ड मिल जाए समझ जाइएगा आप कि ये फेलियर आपका फेटिग की वजह से हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, फेटिग। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन पूछता है which of the following is a slow rise, slow rise of plastic deformation under the action of shear. तो फ्रेंड्स ये आपको सीधे सीधे क्रीप की डेफिनेशन थमा दिया है, ठीक है। तो ये आपका जो फेलियर होता है ये आपका होता है ऑप्शन नंबर सी क्रीप, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन बोलता है आपसे Gibbs phase rule for general system. Friend अब आप यहाँ को बहुत ही अवेयर रहना है, ठीक है, यहाँ पे आपको बहुत ही अवेयर रहना है क्योंकि गिब्स फेज रूल दो के लिए दिया गया, एक मेटलर्जी सिस्टम के लिए दिया गया है और एक जनरल सिस्टम के लिए दिया गया है, और यहाँ पे आपसे पूछा है जनरल सिस्टम के लिए। तो यहाँ पे इसको मैं याद करने के लिए आपको एक ट्रिक बताता हूँ। मान लीजिए आपके फादर हैं, आपके फादर हैं, इसको आप इनको क्या बोलते हैं, पेरेंट्स बोलते हैं, ठीक है। आपके फादर हैं, इनको आप पेरेंट बोलते हैं, आप उनके चिल्ड्रन हैं, आप उनके चिल्ड्रन हैं, ठीक है, आप उनके बच्चे हैं और आप लोग दो भाई बहन हैं। तो कैसे याद रखना है, फादर हमारे पेरेंट हैं तो एफ प्लस पी या पी प्लस एफ, और हम उनके दो चिल्ड्रन हैं, ठीक है, सी प्लस टू। तो इस ट्रिक से आपको हमेशा याद रहेगा कि P plus F equal to C plus two. Father हमारे पेरेंट हैं और हमारे और उनके दो बच्चे हैं, एक हम और हमारा भाई, तो ये हो गया F plus P equal to C plus two. ऐसे मुझको भी याद है और ऐसे आपको भी याद रहेगा। अब एग्जाम में जे में क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि आपका पी क्या होता है, आपका एफ क्या होता है, आपका सी क्या होता है। तो ध्यान रखिएगा जो एफ होता है आपका, एफ आपका होता है number of degree of freedom. अगर हम सी की बात करें तो सी होता है आपका नंबर ऑफ कंपोनेंट्स। अगर हम पी की बात करें तो पी आपका होता है नंबर ऑफ फेजेस। अभी आप, अभी हम इसमें आगे जो है इससे रिलेटेड एक दो न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो प्लीज इसको याद रखिएगा। क्या होता है, फादर प्लस पेरेंट या parent plus father, P plus F equal to C plus two. तो यहाँ पे इसका आंसर नंबर आपका डी वाला सही हो जाएगा। अब हम अगर बात करें एग्जाम के लास्ट दो मेन क्वेश्चंस की, देखिए मैंने बताया ना आपको यहाँ पे आपको अवेयर रहना है। पहला क्वेश्चन क्या पूछता है, which of the Gibbs phase rule for general system. General system के लिए हमारा गिब्स फेज रूल क्या फॉलो करता है, याद रखिएगा क्या होता है, P plus F equal to C plus two. यहाँ पे आपका जनरल के लिए ये फॉलो करता है। अगला क्वेश्चन पूछता है आपसे, what is the Gibbs phase rule for metallurgical system. Friend metallurgical system के लिए आपका क्या फॉलो होता है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपका हो जाता है P plus F equal to C plus one, ठीक है, ये आपका सी प्लस वन हो जाता है क्योंकि for metallurgical system pressure has no appreciable effect on phase equilibrium and hence this formula becomes F equal to यानी P plus F equal to C plus one. तो ऑप्शन नंबर इसका होगा कौन सा, बी वाला से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड यहाँ पे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा रहा हूँ। I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगता है, नॉलेज अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपने जो सीखा मैं जो आपको सिखाना चाहता हूँ क्या आप वो सीख रहे हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर भी करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या आया था आपके पेपर में? क्वेश्चन आया था ए सॉलिड प्लस लिक्विड, मतलब क्या बोल रहा है, एक सॉलिड है और एक लिक्विड है, ठीक है। इस ये क्या बोलता है, अपॉन कूलिंग, इसको हम कूल करते हैं, ठीक है, इसको हम कूलिंग करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? तो हमें सॉरी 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 देखो क्या बोल रहा है, a solid plus liquid results in solid, ठीक है। जब इसको हम सॉलिड प्लस लिक्विड को कूल करते हैं तो हमको एक सिंगल सॉलिड मिलता है। इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? तो यह इसको हम बोलते हैं पेरिटेक्टिक। अब मैं आपको आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम से इसको एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ कि ये क्या बोल रहा है। इसमें देखो जो इक्वेशन बनती है ना, बनती एस वन प्लस एल, ये बनती है आपकी एस टू, मतलब सॉलिड वन सॉलिड टू, ये होता है आपका कूलिंग करने पे और ये होता है आपका हीटिंग करने पे। तो फ्रेंड आप इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा, मैं अभी आगे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ये आपका है एक फेवरेट क्वेश्चन आपका है किसका, आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम से फेवरेट क्वेश्चन। ये आपका बार का जो पेपर हुआ था अभी आपका 2021 में, ये क्वेश्चन उसमें आया हुआ है। क्या क्वेश्चन था? A steel containing 0.8% carbon is known as, जिस स्टील में 0.8% कार्बन होता है उसको हम कौन सा स्टील बोलते हैं? तो फ्रेंड आपके पास तीन स्टील होता है, hypo eutectoid steel, hyper eutectoid steel और यूटेक्टॉइड स्टील। तो फ्रेंड जिस स्टील में 0.8% कार्बन होता है उसको हम बोलते हैं यूटेक्टॉइड स्टील। अब यहाँ से दो क्वेश्चन मैं आपको सिखाऊंगा कि जिस स्टील में कार्बन की मात्रा 0.8 से कम होती है उसको क्या बोलते हैं, और जिस स्टील में कार्बन की मात्रा 0.8% से अधिक होती है उसको क्या बोलते हैं। हम इसको सीखेंगे आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम की हेल्प से। तो देखिए ये रहा आपका आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम। ये जो आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी एक्स एक्सिस यहाँ पे क्या दिखाता है, composition weight percentage of carbon. और जो ये यहाँ पे आपकी वाई एक्सिस, ये आपकी वाई एक्सिस है, ये आपका दिखाता है टेम्परेचर का इंक्रीमेंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक आपका हो गया यूटेक्टॉइड, ध्यान से देखिएगा, ये आपका हो गया यूटेक्टॉइड, ये आपका हो गया यूटेक्टिक, और यहाँ पे देखिए आपका हो गया पेरीटेक्टिक, जिससे आपका एग्जाम में UPRVUNL में क्वेश्चन आया था। देखिए क्या बोलता है कि सॉलिड प्लस लिक्विड सॉलिड बनता है। तो यहाँ पे देखिए जो लाइन बन रही है ना, ये लाइन देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे जो मिक्सचर है ना, ये आपका सॉलिड प्लस लिक्विड बनता है, और यहाँ पे आके ये आपका ऑस्टेनाइट बन जाता है, ठीक है, गामा, ठीक है, इसीलिए इसको हम बोला गया है पेरीटेक्टिक रिएक्शन। और ये आपका हो गया यूटेक्टिक रिएक्शन, यहाँ पे लिक्विड से सीधे आपको सॉलिड मिलता है, ठीक है, ये आपका होता है पेरीटेक्टिक रिएक्शन। ये इसको हम कूल कर, जब हम ऊपर से नीचे आएंगे तो इसको हम बोलेंगे कूलिंग, जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो इसको हम बोलेंगे हीटिंग, ठीक है। अगर हम बात करें थर्ड, ये आपका हो गया यूटेक्टॉइड रिएक्शन, यहाँ पे भी सॉलिड है, यहाँ पे भी सॉलिड है। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा यहाँ पे तीन इक्वेशन बनती है। क्या तीन इक्वेशन है? पहली इक्वेशन लिक्विड से हमको सॉलिड मिल रहा है, दूसरी इक्वेशन हमको सॉलिड से सॉलिड मिल रहा है और तीसरी इक्वेशन हमको सॉलिड प्लस लिक्विड से सॉलिड मिल रहा है, ठीक है। तो पहली आपकी हो गई यूटेक्टिक रिएक्शन, दूसरी आपकी हो गई यूटेक्टॉइड रिएक्शन, तीसरी आपकी हो गई पेरीटेक्टिक रिएक्शन। अब अगली बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, इसके बारे में पूछ सकता है, इसके बारे में पूछ सकता है, आपसे परसेंटेज ऑफ कार्बन पूछ सकता है किस टेम्परेचर पे होता है। तो आप ध्यान रखिएगा ये सब रिएक्शन किस परसेंटेज ऑफ कार्बन पे होती हैं और टेम्परेचर क्या रहता है। अब हम बात करते हैं स्टील्स की, यूटेक्टॉइड स्टील और hyper eutectoid steel, hypo eutectoid steel. देखिए यहाँ पे ये एग्जैक्ट जो होता है वो 0.76 होता है और ऑन the average इसको हम 0.8 ले लेते हैं। तो यहाँ पे ये होता है आपका जब जिस स्टील में हमारी 0.8% कार्बन होता है उसको हम बोलते हैं यूटेक्टॉइड स्टील, और जिसमें ज़्यादा होती है, देखिए जिसमें ज़्यादा होती है उसको हम बोलते हैं हाइपर यूटेक्टॉइड स्टील, और जिसमें कम होती है उसको हम बोलते हैं हाइपो यूटेक्टॉइड स्टील। तो ये हो गया आपका हाइपो यूटेक्टॉइड स्टील और ये हो गया आपका हाइपर यूटेक्टॉइड स्टील। तो फ्रेंड्स इस एक क्वेश्चन से आपके 5 6 7 8 क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, तो हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं फ्रेंड्स जल्दी से। तो अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, अगला क्वेश्चन पूछता है आपसे the degree of freedom at triple point in unary diagram of water is. Friends ये आप बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, आप सभी को याद होगा कि degree of freedom triple point पे क्या होता है, आपका जीरो होता है, मतलब ऑप्शन है इसका सही होगा जीरो। ये कैसे निकाला गया वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने अभी आपको सॉल्व करवाया था ना, P plus F equal to C plus two, ये मैंने अभी आपको सॉल्व करवाया था। अब प्योर वाटर के लिए क्या होता है हमारा, for pure water triple point मतलब तीनों फेज हमारा एग्जिस्ट करेगा, बिल्कुल सही बात है। तो हमारा फेज हो गया तीन, प्लस डिग्री ऑफ फ्रीडम हमको निकालना है, एफ हमको निकालना है, सी, सी क्या है, there is only one component, मतलब वाटर एच टू ओ हमारा खाली एक कंपोनेंट यहाँ पे है, ओ सॉरी, और यहाँ हमारा एच टू खाली एक कंपोनेंट है, तो यहाँ पे हमारा सी हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू, तो इसको हम सॉल्व करें तो हमको मिलेगा जीरो। तो आपको ये, ये आपको वर्बली याद रखना है कि degree of freedom at triple point in unary water diagram for water is zero, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन फिफ्टीन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन बोलता है failure due to excessive deformation is controlled by, ठीक है। अगर हमारी बॉडी में एक्सेसिव डिफॉर्मेशन होता है तो उसको हम किस चीज़ से कंट्रोल करते हैं, पहला हमारी मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ है और दूसरा हमारा उस, उस ऑब्जेक्ट का डिज़ाइन कैसा बनाया गया है, डायमेंशन कैसे दी गई है। इसीलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी वाला सही हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, ठीक है। अब मैं आपको कुछ मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ भी एक्सप्लेन कर देता हूँ, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। क्या पहला स्ट्रेंथ पूछता है, स्ट्रेंथ हमारा क्या होता है, स्ट्रेंथ हमारा एक, एक ऐसा मैकेनिकल प्रॉपर्टी होता है by virtue of which it resist the change in its dimension, shape and any failure by application of any external forces. देखो स्ट्रेंथ हमारी एक ऐसी मैकेनिकल प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण जब हम किसी बॉडी पे एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो वो अपने अंदर उस बॉडी में डायमेंशन में शेप चेंज होने के लिए रेजिस्ट करता है, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं स्ट्रेंथ। अगर हम बात करें किसकी, रेजिलियंस की, तो ये कैसी प्रॉपर्टी होती है, Resilience is the total strain energy stored in a given volume of material within a elastic limit. तो इलास्टिक लिमिट के अंदर बॉडी में जो टोटल स्ट्रेन एनर्जी स्टोर्ड होती है गिवन वॉल्यूम में, उसको हम बोलते हैं रेजिलियंस। ठीक है, अगर हम बात करें अगली प्रॉपर्टी की, अगर हम बात करते हैं डक्टिलिटी की, तो ये कैसी प्रॉपर्टी होती है? देखिए आपको डक्टिलिटी और मेलिबिलिटी ये दोनों भाई भाई हैं। इसका मतलब होता है कि हम किसी बॉडी को थिन वायर के फॉर्म में स्ट्रेच कर सकें, इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं डक्टिलिटी। और मेलिबिलिटी क्या होता है, हम किसी बॉडी को पतले सीट में डिफॉर्म कर सकें, इसको हम बोलते हैं मेलिबिलिटी। देखिए यहाँ पे डेफिनेशन भी लिखी हुई है, क्या लिखा हुआ है? The property of material by virtue of which it can be drawn in wire with the application tensile force, इसको हम बोलते हैं डक्टिलिटी। और मेलिबिलिटी क्या होती है? Malleability is the property of material by virtue of which a material can be rolled or hammered in a thin sheet. Friend ध्यान रखिएगा, आपका जेई में क्वेश्चन आएगा तो ये आपको सेम टू सेम डेफिनेशन दे देगा, ये पूरी आपको डेफिनेशन दे देगा और बोलेगा ये कौन सी प्रॉपर्टी है। तो इसीलिए मैं आपको डेफिनेशन के साथ हर प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करते हुए चल रहा हूँ। अब मैं आपको लास्ट ईयर के जेई के क्वेश्चन दिखाता हूँ। क्वेश्चन क्या आया था? क्वेश्चन आया था the property by which a body returns to its original shape after removal of the force. मतलब क्वेश्चन था कि अगर हम किसी बॉडी से उस पर जो फोर्स लग रहा है उसको हटा लेते हैं तो बॉडी अपनी ओरिजिनल पोजीशन को वापस गेन कर लेती है। तो ऐसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड? ऐसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं इलास्टिसिटी। अगर क्वेश्चन वही बोल देता कि ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसमें अगर हम बॉडी में फोर्स लगाते हैं और उस फोर्स को हटाने के बाद वो बॉडी अपनी ओरिजिनल पोजीशन को गेन नहीं कर पाती है, उसमें एक परमानेंट डिफॉर्मेशन आ जाता है, तो उसको हम बोलते हैं प्लास्टिसिटी। और अगर बॉडी को हम थिन वायर में फॉर्म कर लेंगे तो उसको हम बोलेंगे डक्टिलिटी, और बॉडी को अगर हम फ्लैट सीट में कन्वर्ट कर लेंगे तो उसको हम बोलेंगे मैलिएबिलिटी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आया था the property of material by which it can be beaten और रोल्ड इन थिन प्लेट्स, बस जहाँ थिन प्लेट्स में कर सकते हैं इसको हम बोलते हैं मैलिएबिलिटी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फिर। अगला क्वेश्चन क्या आया था? अगला आया था the ability of material to absorb energy in the elastic region, तो इसका होता है आपका रेजिलियंस, मैंने अभी अभी आपको पढ़ा दिया इसके बारे में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन क्या आया था, most often machine components fail by, मतलब मैक्सिमम मशीन कंपोनेंट क्यों फेल होते हैं फ्रेंड? मैक्सिमम जो इंडस्ट्रियल में फेल होता है वो आपका होता है फेटिग के कारण, मतलब उसमें साइक्लिक स्ट्रेस बहुत ही लगता है। अगर मान लेते हैं जैसे कि लेथ की बात मान लेते हैं तो लेथ में मैक्सिमम रिवॉल्विंग पार्ट होता है, तो साइक्लिक स्ट्रेस इसी इसी समय आता है। ठीक है, तो इसीलिए हमारी जितनी भी मशीन्स होती हैं उसके कंपोनेंट्स हमारे फेटिग रीजन की वजह से फेल होते हैं, ये आपको याद रखना है। और मैंने अभी ऑलरेडी आपको फेटिग क्या होता है और क्रीप क्या होता है वो मैंने अभी आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 क्या बोलता है? 17 बोलता है आपसे the process of production of articles having a soft ductile interior and very hard, मतलब मान लीजिए ये आपका बॉडी है, ये आपका कोई बॉडी है, यहाँ पे जो इसकी अपर सरफेस है, इतनी अपर सरफेस बहुत ही हार्ड है, ये बहुत ही हार्ड है और ये वाला बहुत ही सॉफ्ट है नीचे वाला। तो इसके जो ये, ये जो प्रोसेस होता है इसको हम क्या बोलते हैं? Hardening and tempering, हार्डनिंग, केस हार्डनिंग या नन ऑफ the. तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा इस प्रोसेस को हम बोलते हैं केस हार्डनिंग, और केस हार्डनिंग की डिफिनेशन क्या होती है वो मैं भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए इसकी डिफिनेशन क्या होती है, केस हार्डनिंग और surface hardening is the process of hardening the surface of a metal object while allowing the metal deeper underneath to remain soft. मतलब कैसे होता है ये, thus forming a thin layer of harder metal at the surface. तो केस हार्डनिंग या सरफेस हार्डनिंग एक ऐसा हार्डनिंग का प्रोसेस है जिसमें हम मेटल के जो थिन लेयर ऊपर वाले लेयर लेयर उसको हम हार्डर रखते हैं और उसके नीचे वाली लेयर को हम सॉफ्टर रखते हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं केस हार्डनिंग। और आपसे जे में क्वेश्चन पूछा गया कि कितने तरीके से या कितने इसमें प्रोसेस होते हैं केस हार्डनिंग के अंदर, तो उस प्रोसेस को भी आपको ध्यान रखना है। मैं बेसिकली देखा जाए तो अपने पास पांच ऐसे प्रोसेस होते हैं केस हार्डनिंग। क्या है, there are different surface hardening और केस हार्डनिंग प्रोसेसेस। तो पांच प्रोसेस होते हैं केस हार्डनिंग। पहला कार्बोराइजिंग, दूसरा है नाइट्राइडिंग, तीसरा है साइनाइडिंग, चौथा है इंडक्शन हार्डनिंग और पांचवा है आपका फ्लेम हार्डनिंग। तो इन पांचों के नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं। मैं एक सेपरेट वीडियो बना के इन पांचों को अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा और लास्ट ईयर में जो भी क्वेश्चन आए थे इनसे रिलेटेड उसको मैं आप लोगों को सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। अब देखते हैं इससे क्वेश्चंस क्या हुए थे लास्ट ईयर में। पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या था, how many types of hardening process are commonly used. तो मैंने बताया ना अभी आपको पांच तरह के हम प्रोसेस कॉमनली यूज करते हैं, induction hardening, case hardening, nitriding, shot peening, hard facing. तो ये फ्रेंड और, और भी नाम है, बाकी जो मेन है आपके वो मेन आपको ये पांच है, ठीक है। ये पांच, ये पांचों आपको याद रखना है, ठीक है। अगर हम बात करें अगला कि क्या क्वेश्चन बोलता है, which of the following is not the purpose of surface hardening. जो हम सरफेस हार्डनिंग करते हैं उसका पर्पज क्या नहीं है। तो friend to improve wear resistance, बिल्कुल ये इसका काम है। टू इंक्रीज फैटिग लाइफ, बिल्कुल ये इसका काम है। प्रिवेंशन फ्रॉम क्रैकिंग, बिल्कुल ये इसका काम है। टू इम्प्रूव डक्टिलिटी, ये इसका काम नहीं है, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर 18 बोलता है usually dash is the initial stage of a component manufacturing. इसमें आपकी, जैसे हम किसी भी कंपोनेंट को अगर मैन्युफैक्चरिंग करने जाएं तो उसका सबसे पहला स्टेज क्या होता है, पहला सबसे होता है आपका अवधारणा बनाना, मतलब कंसेप्शन, उसको हम बोलेंगे अवधारणा बनाना, ठीक है। तो आपका ये सबसे मेन स्टेप होता है। उसके बाद हम बाकी डिजाइन, मटेरियल सिलेक्शन, आखिरी में टेस्टिंग करते हैं कि फेल हो कि नहीं। तो ये आपका फर्स्ट स्टेप है, ये आपको याद रखना है। इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 तक। तो देखिए 19 आपको क्या दिया हुआ है, बोल रहा है two steel A and B are used for transmitting power, the ratio of revolution shaft, मतलब आपको क्या दिया हुआ है, उनका रेशियो दिया हुआ है N A by N B आपको दिया हुआ है, कितना आपको 2 दिया हुआ है। फिर बोलता है the ratio of torque, torque क्या दिया हुआ है ratio T A by T B आपको दिया हुआ है वन बाई टू, ठीक है। फिर बोलता है the horse power transmitted by shaft that is P A by P B, आपसे P A by P B निकालने के लिए बोल रहा है, तो इसका क्या होगा। चलिए मैं इसको आपको छोटा सा सॉल्व करके दिखाता हूँ, इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे। अगर हम बात करें पावर की तो फॉर्मूला क्या होता है पावर का, Two pi N T divided by sixty, आपका पावर फॉर्मूला होता है। और P A by P B करेंगे तो क्या निकल के आएगा हमारे पास, पी ए निकल के आएगा two pi N A by T A divide by sixty divided by two pi N A, यहाँ पे एन बी होगा, N B T B divide by sixty. इसको हम सॉल्व करेंगे फ्रेंड तो हमको मिलेगा, क्या मिलेगा, ये हमको मिलेगा, आ, इसको टू पाई से two pi cancel, sixty sixty cancel, तो क्या मिलेगा N A T A divided by N B T B. और ये हमको दिया हुआ है N A by N B कितना दिया हुआ, टू दिया हुआ है, और T A by T B one by two दिया हुआ है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा वन। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वन। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या देख लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका। ये क्या बोलता है, the process of adding impurity to a semiconductor material is called. Friend आप लोगों ने इंटर में पढ़ा होगा डोपिंग, आप सभी ने इंटर में डोपिंग का नाम सुना होगा। उसमें हम क्या करते थे, उसमें हम अपने चालकता मतलब कि हाँ इसको अर्ध चालक पदार्थ बोलेंगे, मतलब हम सेमीकंडक्टर में इम्प्योरिटी ऐड करते थे, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं आपका ऑप्शन डी डोपिंग। तो डोपिंग की डिफिनेशन क्या होती है, क्या होती है, doping means the introduction of impurities into a semiconductor crystal to the defined modification of conductivity. अब यहाँ पे आपका जो हम डोपिंग करते हैं तो हमारे दो प्रकार के सेमीकंडक्टर बनते हैं, एक होता है एन टाइप और एक होता है आपका पी टाइप। तो फ्रेंड इससे छोटा क्वेश्चन जो आपका एग्जाम में आता है वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। क्वेश्चन क्या आता है, क्वेश्चन आता है कि एन टाइप और पी टाइप जो सेमीकंडक्टर होते हैं उसमें क्या होता है। तो ध्यान रखिएगा क्या बोला है, in a N type semiconductor the majority of charge carriers are free electrons. ठीक है, ध्यान रखिएगा एन टाइप में जो होता है आपका जो मेजोरिटी ऑफ चार्जेस होते हैं वो आपके फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जहाँ पे अगर हम बात करें होल्स आपका जो होता है माइनॉरिटी में होता है। ये हो गया आपका एन टाइप का। अगर हम पी टाइप की बात करें तो पी टाइप में क्या होता है, majority of charge carriers are holes. ध्यान रखिएगा पी टाइप में आपके जो मेजोरिटी ऑफ चार्ज कैरियर्स होते हैं वो आपके होल्स होते हैं, जबकि फ्री इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो आपके माइनॉरिटी में होते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स यह इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, नहीं वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं छोटे-छोटे पार्ट्स में आपको हर एक क्वेश्चन को ऐसे एक्सप्लेन करता चलूंगा, जो लोग मेरे वीडियो देखेंगे उनको जरूर फायदा मिलने वाला है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये आ, अगला पार्ट जो मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा, तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने कमेंट्स अपने थॉट्स को प्लीज़ वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताइएगा मुझे वीडियो कैसा लगा, आपको कुछ नया सीखने को मिला कि नहीं मिला। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.